बदमासों को नहीं बुल्डोजर का डर दिन दहाड़े दे रहे घटना को अंजाम सुरेली निवासी युबकों को बदमासों ने मारी दिन दहाड़े गोली मौत जली में बदमास हुई बेखोप, बेते दिनों, अधिवक्ता, आजाद की हत्या के बाद दूसरी सबसे बड़ी घटना को दिन दहाड़े दिये अंजाम पुलिस की कारेशेली पर सवालिया निशान गोसाई गंज थानाशेत्र के बरोई में सुरोली निवासी युबक सफदर एमाम की गोली मार कर हत्या गोसाई गंज सुल्तानपोर दिन दहाड़े युबक की गोली मार कर हत्या से इलाके में हड़का में मच गया गोसाई गंज थानाशेतर के बरोई गाउं का पूरा मामला पताया चारहा है कोतवाली देहा थानाशेतर अधी वक्ता हत्या कंड की आग अभी ठंडी नहीं पड़ी थी की एक बार फिर गोसाई गंज थानाशेत्र सुर्वली में गोलियों की तर्टलाहर से संसनी फैल गई जले के संबन्दित सभी थानाबर पलिस अलट हो गई है आला कमान घटना इस्थल के लिए रबाना हो चुके हैं पले सदेक्षक सुमेन वर्मा का कहना है कि गोली कांड की घटना संग्यान में आई है खुलासी के लिए टीम घटित कर दी गई है जल्द ही सभी पहलूँ पर जांच करते हुए आरोपियों को पकड़ लिया जाएगा अभी हत्याकांड के पीछो का कारण स्वश्चन नहीं हुआ है विदिक कारवाही कीज़ रही है लेकिन बदमासों ने सुल्तानपोर में जंगल राज कायम करने का भर्षक प्रियास किया है जोकि डीजीपी का आदेश है किसी भी अपराधी के उपर एक से अधिक मामले में अभ्योक्त होने पर गैंगिश्टर की कारवाही करें